एक बार की बात है, तारकासुर नाम के एक असुर ने बड़ी कठोर तपस्या की, उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रम्भा ने उसे वर्दान दिया कि उसे सिर्फ शिवजी का पुत्र ही मार पाएगा। इस शक्तिशाली वर्दान को पाकर तारकासुर बहुत घमंडी हो गया, और उसने स्वर्ग लोक और प्रिथ्वी लोक पर उपद्रव मचाना शुरू कर दिया, उसके उत्पाद से देवता परेशान हो गये, उन्हें शिवजी से तारकासुर को रोकने का अनुरोध किया, उस शिव की पतनी बार्वती बहुत प्रसन्न हुई और सभी बच्चों को गोद में लेकर गले से लगाने लगी, उन्होंने इन बच्चों को इतने जोर से गले लगाया कि छे बच्चे मिलकर छे सिरवाले एक बच्चे में बदल गए, इस बच्चे का नाम कार्थिकेय रखा इस प्रकार शिव पुत्र कार्थिकेय ने देवताओं की सेना लेकर तारकासुर से लड़ाई लड़ी और उसे मार डाला, तभी से कार्थिकेय को युद्ध का देवता कहा जाने लगा